असलामलेकूम आज हम इस वीडियो में जुसी कि आप यहां पे देख रहे हो कि यहां पे अलग-अलग छोटी बड़ी चीजे हैं तो उसी तरीके से हमने पिछले वीडियो में सीखा कि अदत का छोटा बड़ापन क्या होगा अभी हम देखेंगे यह चीजों में सबसे चोटी चीज और सबसे बड़ी चेहा कौन सी है तो मुझे बताईए हमारे पास यह दो चीज हैं तो हमारे पास चोटी चापन सिर्झे तो इन डोनों में से जो हमारे चोटी चीज है वह है यह और बड़ी चीज क्या है हमारे पास इन दोनों में यह तो बॉल इससे बड़ा है इसे तरीके से हमारे पास छोटा है और बॉल बड़ा है अभी हम और कुछ मिशाल लेकि देखेंगे जैसे कि हमारे पास ये दो बॉक्स है तो इसमें छोटा बॉक्स और बड़ा बॉक्स कौन चाह है ये हमारा छोटा बॉक्स है और ये बड़ा है तो ये बॉक्स इस बॉक्स से बड़ा है क्या है ये बॉक्स जो है हमारे पास इस बॉक्स से बड़ा है हम और मिसाल के साथ समझने के गोशिश करते हैं अभी जैसी के आप यह देख रहे हो हमारे पास एक लकड़ी का टुकड़ा और एक यह है ठीके इन में छोटा कौन सा है और बड़ा कौन सा है हमारे पास लकड़ी का टुकड़ा है वो इस से छोटा है और यह लकड़ी की टुकड़े से बढ़ा है, है ना, तो इस तरीके से हमने चीजों के तरीए जो हमारे पास अशिया मौजूद है, उसको उसमें हमने देखा कि कौन सी चीज किस से छोटी है और बड़ी है, उसी तरीके से हम देखते हैं, यह और यह, यह हमारे पास चाई का जो हमारे पास चाई का कप है, वो इस बाउल से छोटा है, और बाउल जो है, वो चाई की कप से बड़ा है, समझा रहा है ना, तो हमने क्या के सीखा आँच, क्या के चीजे से सीखा, हमने कुछ चीजों के जरीए कोशिश की है, कि छोटी अशिया और बड़ी अशिया कोन सी है तो यह हमारे पास बॉल से हमने यह देखा फिर इस से और और इस बॉक्स है हमने मिसालों के जरिये समझने की गोशिश के देख रहा हूं तो यह जो बॉक्स है यह इस बॉक्स से बड़ा है और यह जो बॉक्स है इस बॉक्स से छोटा है ठीक है और यह जो हमारे पास लकड़ी का तुकड़ा है इस से छोटा है और यह लकड़ी के तुकड़े से बड़ा है देख रहा हूं यह बड़ा है बॉल जो है यह इससे बड़ा है और यह इससे छोटा है और जहां में पर चाई का कप है वह बाउल से छोटा है और बाउल चाई के कप से बड़ा है ठीक है तो इस तरीके से हमने चीजों के जर्ये छोटा और बड़ापन समझने की कोशिश की है शुक्रिया झाल झाल कि झाल